हेलो एवरीवन, फिर से नए वीडियो में आपका स्वागत है। hettich एप्लीकेशन में फॉरगेट पासवर्ड ऑप्शन में पासवर्ड चेंज नहीं हो रहा है, उसका रीज़न बताएंगे, क्योंकि बार बार कमेंट में बोलते रहते हैं फॉरगेट पासवर्ड में पासवर्ड चेंज नहीं हो रहा है। hettich एप्लीकेशन में फॉरगेट पासवर्ड जो ऑप्शन दिख रहा है, इधर पुराना पासवर्ड को जानकारी कर पाओगे। और hettich एप्लीकेशन में पासवर्ड को चेंज करने का तरीका है, hettich एप्लीकेशन को पहला लॉगिन करना होगा। hettich एप्लीकेशन को लॉगिन करने के बाद सेटिंग में क्लिक करके चेंज पासवर्ड में जाके पासवर्ड को चेंज कर पाओगे। अगर आपको जानना है hettich एप्लीकेशन में पासवर्ड को चेंज कैसे करें, उसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दूसरा वीडियो मिल जाएगा। इस वाला वीडियो में फॉरगेट पासवर्ड के बारे में जानकारी देना है। फॉरगेट पासवर्ड ऑप्शन में पुराना पासवर्ड को जानकारी कर पाओगे। hettich एप्लीकेशन में पुराना पासवर्ड को जानकारी करने के लिए फॉरगेट पासवर्ड ऑप्शन में क्लिक कर देना है। फॉरगेट पासवर्ड ऑप्शन में क्लिक करने पर इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। hettich एप्लीकेशन में आपका जो भी मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन है उस वाला मोबाइल नंबर को डाल देना है। जैसा कि मेरा अपना मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन को डाल देता हूँ। मोबाइल नंबर को डालने के बाद गेट पासवर्ड ऑप्शन दिख रहा है, उसमें क्लिक कर देना। जैसा कि मैं गेट पासवर्ड ऑप्शन में क्लिक कर देता हूँ। गेट पासवर्ड ऑप्शन में क्लिक करने पर इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। जैसा कि स्क्रीन में दिख रहा है, मैसेज के थ्रू में रजिस्टर मोबाइल नंबर में पासवर्ड सेंड होगा। जैसा कि मेरा मैसेज के थ्रू में पासवर्ड सेंड हुआ है, उसको ओपन कर लेता हूँ। मेरा मैसेज के थ्रू में पासवर्ड आ चुका है, आपका भी रजिस्टर मोबाइल नंबर में पासवर्ड आ जाएगा। तो गाइस, hettich एप्लीकेशन में फॉरगेट पासवर्ड ऑप्शन का काम क्या है आपको जानकारी हो गया होगा। गाइस, अगर आपको इस वाला वीडियो में कुछ जानकारी मिला है तो एक लाइक जरूर kijiega। गाइस, इस वाला चैनल में फर्नीचर में कूपन पैसे टिप हर तरीका का वीडियो आपको मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का प्रेस रखिएगा, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।